सीपीयू पीएलएल जो वोल्ट है ये फिक्स है, वन पॉइंट एट वोल्ट की सप्लाई होती है। यहाँ पे जो सप्लाई आता है three point three volt direct A T X से सप्लाई आता है और इसको ये स्विच करा के वन पॉइंट एट वोल्ट की सप्लाई आउट होता है। नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस multitech institute में। और आज के हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि सीपीयू प्रोसेसर को अभी जो लेटेस्ट मदरबोर्ड आ रहे हैं इनमें सीपीयू प्रोसेसर को कौन कौन से वोल्टेज चाहिए रन करने के लिए, चलने के लिए। देखिए एक्चुअली सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आता है वीआरएम सेक्शन से, और वीआरएम सेक्शन से जब प्रॉब्लम आता है तो जैसे बोर्ड आपका चल रहा है और प्रोसेसर हीट नहीं हो रहा है, सबसे ज्यादा प्रॉब्लम है नो डिस्प्ले का। तो प्रोसेसर अगर आपका मदरबोर्ड चल रहा है और प्रोसेसर हीट नहीं हो रहा है तो उसके क्या क्या कारण हो सकते हैं, कौन कौन से वोल्टेज वहां पे आने चाहिए ताकि आपका प्रोसेसर काम कर सके फुल्ली, उसका रिक्वायरमेंट देखना है। तो ये हम देखेंगे desktop motherboard C P U processor requirement, ठीक है। इसका पूरा रिक्वायरमेंट आज की इस वीडियो में हम कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। तो अगर आपको laptop, desktop, printer, C C T V, mobile, battery, e rickshaw controller या एसी पीसीबी के चिप लेवल रिपेयरिंग कोर्स करना है तो आप हमारे स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर W W W dot multitech institute dot com पे विजिट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं। ये जो है आपका देख रहे हैं कि desktop motherboard C P U processor require voltage, यानी एक प्रोसेसर को जो लेटेस्ट मदरबोर्ड के आजकल के जो गेमिंग वाले पीसी आ रहे हैं i three, i five, i seven, i seven, i nine, ठीक है। तो आजकल के जो अभी लेटेस्ट देखा जाए तो i seven, i nine, twelve generation, thirty generation के मदरबोर्ड मार्केट में अभी फिलहाल आ चुके हैं और इन सबको एक्चुअली क्या क्या वोल्टेज चाहिए उसी के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो देखेंगे कि ये है आपका सीपीयू प्रोसेसर। इसमें सबसे अगर पहला अगर बात किया जाए तो पहला एक रिक्वायरमेंट है सीपीयू वीटीटी। सबसे पहले सीपीयू वीटीटी, सीपीयू वीटीटी जो सेक्शन होता है वीआरएम सेक्शन के पास में ही होता है, ठीक है। जो V R M section, G F X section, core voltage जो होता है ये सब इक्वेट पास में ही होते हैं। तो सबसे पहला जो वोल्टेज बनता है आपका सीपीयू सीपीयू वीटीटी। ये जो सीपीयू वीटीटी होता है एक तरह से आपका प्रोसेसर का इनेबल सिग्नल होता है। तो ये जो सप्लाई बनता है zero point nine volt to one point four volt के बीच में, ये जो सप्लाई है जीरो पॉइंट नाइन से लेके वन पॉइंट फोर वोल्ट के बीच में सीपीयू वीटीटी जो है सप्लाई आपका बनता है। दूसरा जो होता है cpu core voltage, तो जो वीआरएम सेक्शन के जितने आउटपुट कॉइल होंगे उसमें अगर आप वहां पे आप ऑनबोर्ड में चेक करेंगे तो वहां पे जो वोल्टेज बनता है ये zero point five volt to one point five volt के बीच में आपका कोर बन रहा है।
core voltage. तो ये आपका वी टी टी हो गया, ये कोर वोल्टेज हो गया। जी एफ एक्स वोल्टेज की बात आती है, जो जी एफ एक्स वोल्टेज किन मदरबोर्ड में होगा और किस मदरबोर्ड में नहीं होगा। जैसे कि जो पुराने वाले मदरबोर्ड होते थे, नौ सौ पैंतालीस आपका हो गया, जी थर्टी वन हो गया, G thirty three, forty one, forty three, ये जो मदरबोर्ड होते हैं उनमें नॉर्थ ब्रिज साउथ ब्रिज होते हैं। तो जब नॉर्थ ब्रिज को जब डिवाइड किया गया, पी सी एच मदरबोर्ड का आर्किटेक्चर होंगे उसी में मिलेंगे, यानी हब आर्किटेक्चर के मदरबोर्ड में जी एफ एक्स नहीं होते हैं, जी एफ एक्स वोल्ट नहीं बनते हैं सेपरेटली, ठीक है। और जो पी सी एच बोर्ड होते हैं उसमें एक अलग से सेक्शन जुड़ा होता है वी आर एम सेक्शन के बगल में, जिसको वहां पे जी एफ एक्स वोल्ट है, वो जो वोल्ट होता है जाता है प्रोसेसर को, क्योंकि जो आपका डिवाइड हुआ नॉर्थ ब्रिज का, तो कुछ जो जी एफ एक्स वाले सेक्शन थे, जो ग्राफिक वाले सेक्शन थे, वो आपके प्रोसेसर के अंदर आ गए, तो उसको ऑपरेट करने के लिए अलग से हम जी एफ एक्स वोल्टेज दिया जाता है। तो ये जो जी एफ एक्स वोल्टेज है ये कितना बनता है, तो जो जी एफ एक्स वोल्टेज होगा वो आपको बनेगा approx zero point four five to one point two volt के बीच में। ये आपका जी एफ एक्स है, ठीक है। ये जी एफ एक्स वोल्ट का सप्लाई है, zero point four five to one point two volt की सप्लाई होती है जो आपको जी एफ एक्स पे बनना चाहिए। उसके बाद आता है जी वी सी सी एस ए। जो V C C S A system agent voltage होता है, ये क्या करता है, आपके जो प्रोसेसर होते हैं, ठीक है, प्रोसेसर और रैम के बीच में जो स्पीड होता है उसको कंट्रोल करने के लिए होता है, या सिंपल लैंग्वेज में हम इसको कह सकते हैं कि V C C S A system agent voltage होता है जो रैम के क्लॉक स्पीड को कंट्रोल करने का काम करता है, V C C S A. तो ये जो सप्लाई होता है वी टी टी से ही, जो वी टी टी आपका सप्लाई होता है, यही सप्लाई आपको V C C S A पे जाता है और वहीं से सप्लाई आपका बनता है। तो डिपेंड करता है कि आपके वी टी टी सेक्शन पे कि वी टी टी सेक्शन में कितना वोल्टेज बन रहा है। अगर वी टी टी सेक्शन में जीरो पॉइंट अगर नाइन बन रहा है तो वहां पे V C C S A वाले पे जीरो पॉइंट एट बनेगा। अगर यहाँ पे वन पॉइंट टू वोल्टेज बन रहा है तो यहाँ पे आपको वन पॉइंट वन वोल्टेज बनेगा। यानी जितना आपको ये सप्लाई बनेगा इससे थोड़ा सा कम आपका V C C S A voltage होगा। ये आपका मानते हैं कि जीरो पॉइंट आपका eight voltage, zero point eight volt to one point three volt के बीच में, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जीरो पॉइंट नाइन, तो अगर नाइन जाएगा तो यहाँ पे बनेगा एट, तो इसलिए हमने जीरो पॉइंट एट उठा लिया। अगर जीरो पॉइंट आपका वन पॉइंट फोर वोल्टेज बनेगा तो यहाँ पे उससे थोड़ा सा कम, तो zero point three one point three sorry one point three voltage बनेगा।
तो ये चीज क्लियर हो गया। उसके बाद आता है C P U P L L. C P U P L L क्या होता है? ये जो है आपका फेस लॉकेड लूप, जो आपके प्रोसेसर होते हैं गीगाहर्ट्ज होते हैं, two point two gigahertz, three gigahertz, three point three point three gigahertz, three point four gigahertz. तो ये जो गीगाहर्ट्ज होते हैं उनको स्पीड, वो भी एक तरह से स्पीड है। ये जो गीगाहर्ट्ज है आपके प्रोसेसर को स्पीड को कंट्रोल करता है, स्पीड को डिनोट करता है। तो जो सीपीयू पीएलएल है ये आपका सीपीयू प्रोसेसर का जो गीगाहर्ट्ज स्पीड होता है उसको कंट्रोल करने के लिए जाता है। तो ये आपको normally two point two gigahertz में नहीं मिलेंगे, टू पॉइंट टू नहीं मिलेगा, टू पॉइंट एट में नहीं मिलेगा, थ्री पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज के ऊपर का जो प्रोसेसर होगा उसमें एक अलग से ये सेक्शन होता है जो सीपीयू पीएलएल होता है, फेस लॉकेड लूप, ठीक है। तो उस गीगाहर्ट्ज को स्पीड को कंट्रोल करने के लिए, मेंटेन करके रखने के लिए सीपीयू पीएलएल वोल्टेज जाता है, जो आपके सीपीयू प्रोसेसर के स्पीड को कंट्रोल करके रखता है। और वीसीसी एसए जो है ये रैम के स्पीड को, तो रैम का स्पीड जैसे आप जब रैम परचेज करते हैं तो देखते हैं उस पर लिखा होता है सोलह सौ मेगाहर्ट्ज, ठीक है, तेईस सौ मेगाहर्ट्ज, छब्बीस सौ मेगाहर्ट्ज, सोलह सौ मेगाहर्ट्ज, एक हजार आठ सौ मेगाहर्ट्ज, ये अलग अलग जिसपे मेगाहर्ट्ज जिसपे डिनोट किया गया होता है, उस जो मेगाहर्ट्ज होता है उसी को कंट्रोल करने के लिए आपका वीसीसी एसए होता है, ठीक है। तो ये तीन चीजें हो गई। सीपीयू पीएलएल कितना होता है, ये वन पॉइंट एट वोल्टेज फिक्स है, थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, पर सीपीयू पीएलएल जो वोल्ट है ये फिक्स है, वन पॉइंट एट वोल्ट की सप्लाई होती है। यहाँ पे जो सप्लाई आता है three point three volt direct A T X से सप्लाई आता है और इसको ये स्विच करा के वन पॉइंट एट वोल्ट की सप्लाई आउट होता है। उसके बाद आते हैं पीसीएच कोर। ये जो पीसीएच core voltage क्या होता है, तो देखिए पीसीएच core voltage जो होता है ये आपको प्रोसेसर को भी देता है और पीसीएच चिप को भी देता है, इसलिए हमने इसका नाम दिया है पीसीएच core voltage, ठीक है। अब ये सप्लाई कितना होता है तो ये डिपेंड करता है हमारे रैम पे, क्योंकि पीसीएच वाला जो सेक्शन होता है, पीसीएच कोर वाला जो सेक्शन होता है, उसके ड्रेन पे जो सप्लाई आती है वो पीसीएच वाली सॉरी रैम की सप्लाई आती है, यानी रैम की ऑपरेटिंग वोल्टेज जो भी होगा, जैसे कि डीडीआर मानते हैं कि डीडीआर थ्री रैम है तो पीसीएच का जो मोस्फेट होगा उस पे रैम की सप्लाई आएगी, RAM operating voltage, RAM operating voltage इसके ड्रेन पे आएगा, इसके सोर्स से जो सप्लाई निकलेगा वो आपके पीसीएच पे भी जाएगा और सीपीयू पे भी जाएगा। तो ये डिपेंड करता है कि अगर यहाँ पे वन पॉइंट फाइव वोल्ट इन हो रहा है तो यहाँ पे मोस्टली ज्यादातर यहाँ पे जो सप्लाई बनेगा वन पॉइंट टू वोल्ट की सप्लाई बनेगा, यानी one point two volt, one point one volt, one volt के आसपास ये सप्लाई आपको बनने वाला है। तो एक प्रोसेसर को अगर ऑपरेट करना है तो इतने सारे कंप्लीट सारे वोल्टेज आपको चाहिए ही चाहिए, तब जाके आपका प्रोसेसर वर्क करेगा, चलेगा। अब बात आती है इसमें नंबरिंग की कि पहला सप्लाई कौन सा बनेगा, दूसरा कौन बनेगा, तीसरा। क्योंकि जब आप फॉल्टी होता है, मदरबोर्ड फॉल्टी होता है, कोर वोल्टेज नहीं बनता है या आपका प्रोसेसर हीट नहीं होता है, तो पहला क्या चीज आप चेक करेंगे जिससे आपको पता चले कि पहले वाले ये बनेगा, दूसरे में ये बनेगा, तीसरे। तो नंबरिंग की सीक्वेंस की बात आती है। तो चलिए, जब सीक्वेंस की बात आती है तो इसे में हम आपको क्लियर कर देते हैं कि सीक्वेंस जो वन बाय वन जो है इसमें आपको पहला कौन सा सेक्शन काम करेगा। तो देखिए, सबसे पहले आपका पीसीएच कोर, क्योंकि सबसे पहले रैम काम करता है तो तुरंत ही आपका बन जाता है। पहला नंबर पीसीएच कोर। दूसरा जो हो गया आपका वीटीटी, दूसरा जो है आपका सीपीयू वीटीटी सप्लाई बनेगा। तीसरा जो है तीसरा नंबर का, ठीक है, तीसरा नंबर वीसीसी एस, ये एसए इसलिए बनेगा कि इसके बाद, क्योंकि यही सप्लाई आपका वीसीसी एसए बनाता है, ठीक है। तो पहला आपका हो गया पीसीएच कोर, दूसरा हो गया सीपीयू वीटीटी, तीसरा हो गया वीसीसी एसए, चौथा जो सप्लाई है पीएलएल, क्योंकि एटीएक्स से डायरेक्ट सप्लाई इसको मिलता है, तो चौथा सप्लाई ये हो गया। उसके बाद पांच नंबर में कोर वोल्टेज आपका बनने वाला है, ठीक है। उसके बाद लास्ट में, सबसे लास्ट में आपका जो बनता है छह नंबर में जीएफएक्स वोल्टेज, यानी जब सारा सेक्शन ओके हो जाता है तब जाकर आपका जीएफएक्स सेक्शन काम करता है। तो अगर आपको step by step, process by process अगर आपको चेक करना है हर एक चीज, तो पहले आपको क्या चेक करना है जी, पीसीएच कोर चेक करेंगे, पीसीएच कोर बन रहा है कि नहीं। उसके बाद आपको चेक करना है सीपीयू वीटीटी, आपका वीटीटी जो सेक्शन है वो काम कर रहा है कि नहीं, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे मदरबोर्ड में हमने देखा है कि वीटीटी ही सप्लाई एक तरह से वीटीटी पावर गुड बन के वीआरएम को इनेबल करता है, वीआरएम आईसी को। तो वो अलग बात है, हम उसको अगले सेक्शन में, मतलब अगले वीडियो में आपको उसको कवर करेंगे। तो दूसरा हो गया सीपीयू वीटीटी, तीसरा जो हो गया आपका वीसीसी एसए, चौथा जो हो गया आपका सीपीयू पीएलएल, पांचवा जो हो गया आपका कोर वोल्टेज, और छठा जो हो गया जीएफएक्स सेक्शन। तो देखिए बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि वो सारा चेक करेंगे, कोर वोल्टेज बनेगा, जीएफएक्स वोल्टेज बन ही नहीं रहा। अब जीएफएक्स वोल्टेज नहीं बनता है तो सबसे ज्यादा लोग क्या करते हैं, हीट करने लगते हैं, इसलिए कि जीएफएक्स सेक्शन कोर वोल्टेज बन रहा है तो जीएफएक्स तो बनना चाहिए, पर हीट करने लगते हैं लगते हैं आईसी वगैरह को छेड़ने पर। ऐसा कुछ नहीं है। इस सीक्वेंस वाइज अगर ये सारा चीज अगर आपका ओके होगा और वो कोई दिक्कत नहीं होगी आईसी में, आसपास के कंपोनेंट में, तो हंड्रेड परसेंट आपका जीएफएक्स वोल्टेज बनेगा ही बनेगा। क्योंकि जब तक जीएफएक्स आपका नहीं बनेगा तब तक आपका ग्राफिक आएगा नहीं। तो I hope कि दोस्तों आप अच्छे तरह से इस चीज को समझ गए होंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, कंटिन्यू इसके आगे वाले सारे चीज को लेके। तो फिर से आपको बता देते हैं कि अगर आपको laptop, desktop, printer, C C T V, mobile Battery e rickshaw controller, A C P C B से रिलेटेड अगर आपको चिप लेवल रिपेयरिंग कोर्स करना है तो आप हमारे स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट करिए या फिर W W W dot multitech institute dot com पे विजिट करिए। Thank you.